नाज़िन टेक्नोलोजी की सलसले में और बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिनके वोपर डिसकुशन करने की जबूरत है और हमारे एंवार्मेंट के अंदर हमारे महौल के अंदर इसके ओपर क्या क्या असरात मनतब हो सकते हैं टेक्नोलोजी हमारी जिन्दगी में कहा मदद दे सकती है और टेक्नोलोजी के बारे मिस्कॉंसेप्शन क्या है एक बहुत बहुत प्राब्लम है जो बाद लोगों के जहन में है वो जी कि टेक्नालोजी के आने से क्या हमारे मुलक के अंदर गुर्बत पहल जाएगी चुंकि हमारे हैं अबादी बहुत ज़्यादा है 18 करोड की अबादी है और बाज लोगों के जहन में यह आता है कि जब टेकनोलोजी आती है और टेकनोलोजी के साथ ही आटोमेशन आती है मशीने काम करना शुरू करती है तो वो जो लेबर इंवाल्व होते है वो लेबर बेरोजगार हो जाते है और उनके पास काम काज नहीं होता तो बाज लोगों के जहन में यह कॉंसेप्ट आता है या कहिए मिस्कॉंसेप्शन आता है कि टेक्नालोजी जब भी आती है वो अपना एक अलैदा रोजगार इजाद कर रही होती है आप सुचिए कि आपके पास पहले लेंड लाइन्स थी और उन लेंड लाइन के अंदर जो फोन्स इस्तेमाल हो रहे थे उनके अपने टेक्निशन्स थे कि जो उन फोन्स के उपर काम करते थे उसकी रिपेरिंग करा करते थे लेंड लाइन के लिए तार बिचा करते थे और बिचने के लिए आपको जमीन के अंदर खंदक खोदने पड़ती थी गड़े खुदते थे ये सारे काम हुआ करते थे पहरे जमाने में उसके बद में मुबाइल टेकनोलोजी आई और मुबाइल टेकनोलोजी आने के नतीजे में क्या रोजगार बढ़ गया या रोजगार और मिला लोगों को तो हम देखते हैं कि ये इस तेखनलोजी के आनेती जिसको हम मुबाइल टेखनलोजी तेहली कैसकते हैं या थारी कम्लिकेशन कैसकते हैं फिर मुबाइल की रिपेरिंग के लिए एक अलहिद असान अद बन गई, पुरी इंडस्ट्री बन गई, और उसके बाद फिर पाकिस्तान के अंदर जो मुबाइल का कंजम्शन बढ़ा, तो खुद मुबाइल की पॉड़क्शन पाकिस्तान के अंदर होने लगी, पुरे- इस मिस्कॉंसेप्शन का एक बहुत जो सिंबॉलिक एक्स्प्रेशन किया जाता है, वो यह है कि भई, अभी आपकी रोड्स के उपर जो हैं, वो लोग जाडू लगा रहे हैं, बहुत साए लोग स्वीपर का का काम कर रहे हैं, तो अगर आपने एक मशीन लगा दी, और वो जाडू लगाने का काम कर रहे थे, हम इनको थोड़ी सी ट्रेनिंग देंगे, और थोड़ी सी ट्रेनिंग देने के बाद, इनकी जिन्दगियों का आउटपुट सिर्फ कुड़ा जमा करना नहीं होगा, बलकि इनकी जिन्दगियों का आउटपुट इससे कहीं बहतर हो सके quelqu'e आएगा फिर्द कीजे कि हम इनको गाड़ी के मिकैनिक होने की ट्रेनिंग दे देते हैं तो गाड़ीयों कि अंदर ये काम कर सकीजे ते इनको किसी ओर चीज़ की ट्रेनिंग दे दे देते हैं तो ये इस प्रोफरेशन के यडोप आज इनकी तंख़ा बहुत छोटी सी तंख़ा होगी, कल उस जरूरत की वज़ा से ये ट्रेनिंग हासिट करेंगे, तालीम हासिल करेंगे, अपने रोज़गार में एक अच्छे रोज़गार की तरफ चले जाएंगे, जाड़ो लगाना गलत काम नहीं है, बहुत अच्छा काम है, सफाई होना बहुत जरूरी है मुलक के अंदर, और मैं आपकी खिदमत में जरूर कहूंगा, कि रिस्पेक्ट कीजएगा उन लोगों की, कि जो इस किसम की कामों को अंजाम दे रहें, जिससे मेरी और आपकी जिन्दगी के अंदर सहूलतें बन रही हैं, चाहिए वो कोई भी काम कर रहें, ये रिस्पेक्ट फुल लोग हैं, आप इनकी रिस्पेक्ट करें, लेकिन इनकी respect इसमें नहीं है कि इनको इसी काम के अंदर bound कर दिया जाए इनकी respect इसमें होगी कि इनको इससे ज़्यादा income मिलनी चाहिए इनको इससे ज़्यादा facilities मिलनी चाहिए तो technology को आने दीजे, machine को आने दीजे machine के आने से अगर appropriate machinery हुई तो आपकी जिन्दगी के अंदर ज्यादा बेहतर तरीके से लोग मूव कर सकेंगे उनको रुजगार के ज्यादा बेहतर मौाके मिलना शुरू हो जाएंगे मैंने दो में साथे आपके सामने दी एक टेक्नालोजी में लेंड लाइन्स का चेंज होना था दूसर टेक्नालोजी के अंदर जैसे मैंने कहा कि रोड्स के उपर चीज़ों का साफ होना है अब यह जिस पार्क के अंदर मैं और आप खड़े हैं यहाँ पर फर्ष मौजूद है इसके ओपर कुछ कुड़ा पड़ा हुआ है और यह इंतजार हो रहा है कि हिमन रिसूर्स अपनी बेसिक सिंपलस फॉर्म में इस्तेमाल होगी तब यह जगा साफ हो पाएगी और अगर यहाँ पर थोड़ी सी मशिनरी इस्तेमाल हो जाए तुरसा आटोमेशन हो जाए जैसा कि हम और आप दुनिया वर की एरपोर्ट्स के उपर देखा करते हैं तो फिर यह तमसमेच दीजे कि जो काम एक इनसान एक जगा के उपर अंजाम देगा फिर एक मशिन उसी काम को दस जगा के उपर अंजाम दे रही होगी और हमारी और आपकी जिन्दगी में उन लोगों को ज्यादा बेहतर काम करने के लिए मौके मिलना शुरू हो जाएंगे तो इसका जो सेंटर पॉइंट होगा वो यह कि अगर आप किसी कारखाने के मालिक हैं मत घबराएगे इससे कि आपके पास टेकनारजी आएगी तो कॉम्प्लिकेशन आ जाएगा आपके पास लिबर नहीं होंगे आपके प्राब्लम्स होंगी आपकी जिन्दगी में इंप्रूव्मेंट भी आएगी और वो लिबर भी ना घबराए कि अगर हमारे मालिक ने कारखाने के अंदर मशीन लगा दी तो पिर हमारा क्या होगा एक बात का जरूर ख्याल कीजेगा जो हमने पिछले पुराम के अंदर भी शायद कहा वजी के टेक्नालोजी का एप्रोप्रेट होना बहुत जरूरी है हर मॉडरनाइजेशन, हर आटोमेशन, हर मशीन हमारे मुलक के अंदर आए इसकी कोई ज़्यादा जरूरत नहीं रहेगी लेकिन जिनका तालुख हमारी जिन्दगी से है और हमारी जिन्दगी में आसानी ला सकते है वो मशीन जरूर आनी चाहिए उससे कोई बेरुजगार नहीं होगा लोगों के रुजगार में तरक्टी हासल होगी लोग और ज़्यादा इंकम की तरफ जाएंगे और आप अपनी लाइफ को ज़्यादा बेहते तरीके से इंजुआए कर सकेंगे नासलिन टेकनालोजी को एड़ॉप करने में जो एक और प्रॉबलम है जो लोगों के जहन के अंदर आती है विज़े के टेकनालोजी के ओपर पैसा हमें बहुत ज़्यादा लगाना पड़ता है और बाद अकाद वो पैसा वापस आता नजर भी नहीं आ रहा होता निसल के तोर पर आपने कोई नई मशीन खरी दी और उस नई मशीन से आपको लाग ओनोपे लगाने पड़ गए लेकिन उस नई मशीन का एडवांटेज आपको इतना ज़्यादा फैनेशली नजर नहीं आ रहा होता तो इस खातर बाद लोग कहते हैं कि टेकनालोजी एक लगजरी है और इसके अंदर पैसा लग जाता है लेकिन पैसा बनता नहीं है हमें की देखना होता है कि पैसा डिरेक्ली बनना चाहिए या इन डिरेक्ली अगर और ज़्यादा पैसा बन रहा है तो वो भी हमारे लिए काफी है मैं एक च्छोड़ी सी मिसाल दूँगा मुझे है कि मेरे घर में पानी इस्तेमाल होता था और वो पानी जो था वो मैं मिनरल वाटर बहार से खरीदा करता था या कभी फिल्टर वाटर खरीदा करता था फिर मेरे जहन में एक दफ़ा एक बात आई मुझे है कि मैं जो पानी खरीद रहा हूँ और मुम्किन है कोई कोई कहा है कि हम पानी खरीदते नहीं हमें तो पानी मुफ़न मिल रहा होता है नलके में आ रहा होता है हम उसे इस्तिमाल कर रहे होते हैं लेकिन ब्रादर यह है कि आप जो पानी इस्तिमाल कर रहे होते हैं उससे शायद आप बीमार हो रहे हैं और बीमार यह है कि आप टेक्नालोजी के ओपर थोड़ से पैसे लगाईए, मिसाल की तोपर आपने वाटर फिल्टर प्लांट लगाया अपने घर के अंदर, आपके पैसे थोड़ से लग गए, लेकिन उस पैसे के तरिये से आपने वो लागों रुपे बाद बचा लिए, जो खुदा किसी बड़ी बीमारी की वज़ए से किसी बच्चे के ओपर या किसी बुजर्ग के ओपर खर्च हो सकते थे, पस टेक्नालोजी मुम्किन है डिरेक्ली आपको फैनेशल बैनेफिट ना दे, लेकिन कहीं और आपके बहुत बड़े बड़े खर्चों को बचाने का सबब बन सेविंग नहीं होती, लेकि मैं कहूंगा कि जड़ा सा हिसाब कीजेगा, एक तो अविलिबिलिटी का इशू, और दूसरा इसकी एश्वरेंस का इशू, और तीसरा लंबी मुदत में हता इसका फानेशल बैनेफिट, आपके पास जो एक अच्छा सोलर पैनल होता है, वो कम इस साल के अंदर जो पैसा आप बचाएंगे, वो उससे कहीं ज़्यादा होगा, जो आप अपनी मन्थनी बिल्ज के अंदर दे रहे होंगे, तो इसको जरूर इस लेविल के उपर जाकर सोचिएगा, कि टेकनालोजी के उपर खर्चा जो होता है, वो बाद अकाद इमीडिय ज़्याद के उपर पैसा खर्च नहीं करते हैं, बाद अकाद हमारे जो गौर्वर्मेंट को रन कर रहे होते हैं, यह जो प्लानर्स होते हैं, उनके जहन के अंदर आता हँ, भई, यह जो ऑनवार्मेνट के उन्टर पैसा है, यह हमतने हैं, तो लोक भूके मर रहे हैं, घर यहां एक सहलाब आता है खुदा ना करें फिर कभी हमारे यहां जलजला आता है फिर कभी हमारे यहां कहत आ जाता है और अगर कोई डिजास्टर बन जाता है तो एक आदमी के ओपर चार गुना ज्यादा खर्चा हो रहा होता है जानी मैं अगर अगर अपनी आम जिंदगी में अपने उपर एक दिन में 100 रुपए लगाता हूँ तो अगर मैं डिस्प्लेस हो जाता हूँ तो मेरे उपर 400 रुपए डेली के लग रहे होते हैं अब आप सूचिए कि जब पाकिस्तान के अंदर सहलाब आया और लोग डिस्प्लेस हुए जिनकी तेदाद कैई मिलियन थी एक करोड से ज़्यादा लोग डिस्प्लेस हो गए इनके उपर जो पैसा लगा अगर इसका वन टेंथ भी हम एंवार्मेंट की पोटेक्शन की उपर लगा देते तो वो सारा पैसा सेफ किया जा सकता था जो हमें लॉस हुआ है यह हम सेफ कर सकते थे लोगों की जो जिन्दगियों के अंदर इतनी ज़्यादा मुश्किलात आई उन सब को हम बचा सकते थे अगर हम अकलमंदी के साथ अपने काम को अंजाम दे देते तो सोचनी की सबुरत होती है beyond अगर टेकनालोजी के अंदर के टेकनालोजी के अंदर investment कहा होनी चाहिए किस जग़प टेकनालोजी के वपर Inves करके मैं लंबी मुदत में बचा सकता हूँ या अपने लिए indirect saving कर सकता हूँ और मैं guarantee चे कहा रहा हूँ कि अगर आप टेक्नालोजी को इस तरीके से इस्तिमाल करेंगे तो आप अपनी लाइफ के अंदर और ज्यादा रिसूर्स को हासिल कर सकेंगे बेहतर जिंदगी गुजानने के लिए नहीं टेक्नालोजी के अंदर एक और चैप्टर ये है कि क्या टेक्नालोजी हमारे मुल्क से गुर्बत का खातिमा कर सकती है गुर्बत इस वक्त की दुनिया की मुश्किलात में से एक मुश्किल है पावर्टी का इशू इस्पैसिल डेवलिम्पिंग कांट्रीज के अंदर ये इशू बहुत बड़ा इशू है और खासकर वो मुमालिक जिनके अबादी बहुत ज्यादा है जैसे पाकिस्तान है और जैसे के बयान होता है कि पाकिस्तान साथ माँ बड़ा मुल्क है अबादी के इतिबार से यहां पर 18 करोड लोग रह रहे हैं और इन अठाग करोड़ लोगों में ज्यादाता लोग वो लोग हैं कि जो रूरल एरियास के अंदर रह रहे हैं जिनके पास टेक्नालोजी जाहरे बहुत ही प्रीमेचोर कंडिशन के अंदर मौझूद है क्या टेक्नालोजी को इस्तेमाल करके घृरबत का खात्मा किया जा सकता है अच्छा बात लोगों के जहन में या आता है कि टेक्नालोजी जो है वो एक खास स्टेटस पर आने के बात तो फाइदा देगी उससे पहले कुछ ज्यादा फाइदा नहीं दे पाएगी तो हमें यह सोचना पड़ेगा कि हम लोग जिन्दगी के बहुत सारे कामों को बगए टेक्नालोजी के कर तो रहे हैं लेकिन हमारी पॉड़क्टिविटी बहुत लिमिटेड है आप तसवर कीजे कि अगर कोई शखस ब्लॉग बना रहा है जो कंस्रक्शन के अंदर इस्तेमाल होते हैं एक हाथ से और चंद मजदूर लगकर वो ब्लॉक्स बना रहे हैं कितने ब्लॉक्स अपने हाथों से बना सकेंगे लेकिन अगर यही मजदूर मशीन को आपरेट करने के काबिल हो जाएं मशीन को इस्तेमाल करने की कोशिश करें मैं जरूरी नहीं कह रहा हूं कि वो इलेक्ट्रिकल ही हो जिसके अंदर इलेक्टिसिटी इंवाल्व हो रही हो इतना ही ज्यादा उनकी प्रस्पेरिटी बढ़ेगी वो खुशाल जिन्दगी गुजार रहे होंगे तो हमारा जो की पॉइंट है कि क्या टेक्नालोजी लोगों की गुर्बत को दूर कर सकती है हमारा जवाब यह है कि हाँ सौ फीसद टेक्नालोजी का इस्तेमाल लोगों की गुर्बत को दूर कर सकता है लेकिन यहाँ पर हमें एक लोगों को करिश देनी होगी अब यहाँ पर एक सवाल है कि क्या टेक्नालोजी का इस्तेमाल गुर्बत को दूर कर सकता है तो मैं कहूंगा कि हाँ बिल्कुल दूर कर सकता है अगर आप टेकनालोजी को इस्तेमाल करें सही तरीके से टेकनालोजी को इस्तेमाल करें तो आप यकीनन गुर्बत का खात्मा कर सकते हैं लोगों की मुश्किलाथ को हल कर सकते हैं जितना production बढ़ती रहेगी उतना ही income बढ़ती रहेगी जितना income बढ़ती रहेगी उतना ही prosperity आएगी लोग ज्यादे resources रखेंगे अपनी जिंदगी की problems को solve करने में और अच्छे अच्छे वक्त को इस्तेमाल करने में एक बहुत बड़ा issue यह होता है कि आप technology का इस्तेमाल करके अपने लिए अच्छा वक्त spare कर सकते हैं आप सोचिए आप जितने देर में गाड़ी में बैटकर या बस में बैटकर स्टॉप तक गए फिर बस में बैठे बैंक तक पहुँचे बैंक में आपने पैसे को पेग किया घर वापिस आए आपके हाथ में एक mobile है जो पूरा बैंक है आपके पास आप अपना सारा bank account अपनी transactions अपने mobile के दरी से deal कर रहे हों और ये सारा वक्त आपका बचना शुरू हो जाए इस वक्त को आप अपनी family के साथ इस्तेमाल कीजिए इस वक्त को आप अपनी studies के अंदर इस्तेमाल कीजिए आपने अपनी जिन्देगी को enjoy करने की कोशश तो नसर भी की गुर्बत खतम होती है, resources महफूज हो जाती है, अब यहाँ पर एक और question था वो ये कि ये हिम्मत कौन दिलाए है लोगों को, मैंने बास वकाद देखा है, उनसे हम बात कर रहे होते हैं कि देखिए, आप इस technology को इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे हैं, उनके साल के तौप पर वो उनको plumbing सिखा रहे होते हैं, वो उनको सिलाही कड़ाई की चीज़ें, खवातीन को सिखा रहे होते हैं, और इसी तरिका से चोटी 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 skills उनको दे रहे होते हैं, जो यहाँ पर gap रह गया है, बूझे कि ये skills बहुत चोटी सी value add कर रहे हो लोग ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने कामों को अंजाम दे सकेंगे मैं एक मिसाल दोंगा वोगी कि एक दर्जी है जो कुछ कपड़े सी रहा है और यह अपने लिए जितने भी कामों को कर रहा है वो मेन्वली अंजाम दे रहा है क्या ऐसा हो सकता है कि हम तरन दर्जियों को जमा करें और एक ऐसे सेंटर में लेके जाएं जहां पर कपड़े की एक कटिंग टेक्नालोजी की जरीए से अंजाम पा रही हो कपड़ा बहुत कम वेस्ट होगा लोगों की एनरजी सेफ होना शुरू हो जाएंगी और वो ज्यादा तवज्जो अपने उस काम को अंजाम देंगे एक बहुत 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 चैप्टर जो टेक्नालोजी के अंदर आता है वो जिए कि जब ये चुटे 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 काम टेक्नालोजी की वज़ासे मशीन करने लगती है तो लोग अपने जहन को और ज्यादा प्रॉड़क्टिव जगा के यूपर इस्तिमाल करते है फिर वो उसकी प्लैनिंड की तरफ जाते हैं अच़े पूरू वो ऐसके कामों को करते हैं जो वाकिएंट ब्रेन का अच्छा इस्तिमाल है तो मैनोल कामों के अंदर इनसानों का brain इस्तेमाल कम होता है और वो सोचने समझने के कामों की तरफ ज्यादा अच्छे तरीके से जा सकते हैं जहाँ पर उनकी एक aesthetic sense इस्तेमाल होती है जहाँ पर उनके creativity इस्तेमाल हो रही होती है आप भी इस काम को कर सकते हैं अपने हलके के अंदर जहाँ कहीं भी आपके resources हैं वहाँ पर लोगों को promote कीजिए आप अपने neighborhood के अंदर लोगों को promote कीजिए और मैंने पहले भी कभी कहा था कि teachers बहुत important role play कर रहे होते हैं of course government का role बहुत important होता है लेकिन teachers बहुत important होते हैं पढ़े लिखे लोग important होते हैं तो आपने काम को अंजाम दें और technology के इस इस्तिमान के दरीए से पाकिस्तान को इक्तिसादी तरकी मिले पाकिस्तान की मईशत में बहतरी आए ये जो गुर्बत है इसका खातिमा हो लोग अच्छी जिन्दगी के तरफ जाएं गुर्बत खतम होगी नामनी का खात्मा भी होगा लोग से क्योर हो जाएंगे और इन्शालला हमें कैसे पाकिस्तान को देखेंगे जिसका खौब काईज आजम मुहमद लिजिना ने देखा था और उस पाकिस्तान को हासिल करने की हम सब के अंदर आर्ज हुए इन्शालला हमें खौदा ओदिन देखना नसीब करेगा बहुत शुक्रिया आपका बहुत ख्याल कीजेगा और अपनी जिन्दगी को और ज़्यदा कामिया बनाने की तरफ चाहिए बहुत खलवसरा हमें ठार्ज हमें नसे देखा थार्ज जिन्दगी को और अपनी हमें टक्रिया आपका